जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से अभी हम पढ़ रहे हैं LUCENT GK का BOOK. ये LUCENT SUBJECTIVE का BOOK है। अभी हम पढ़ रहे हैं जिसमें आधुनिक भारत, और आज हम पढ़ेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट गवर्नर जनरल के बारे में, लॉर्ड डलहौजी। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा। लॉर्ड डलहौजी 1848 से लेकर 1856 तक रहा, 1848 से लेकर 56 तक रहा, अप्रोक्स 8 वर्ष तक। ओके, इसने कई सारे काम किए। आप लोगों का काम ये था, जब से मैंने गवर्नर जनरल को पढ़ाने गवर्नर को स्टार्ट किया है, तो गवर्नर से लेकर वाइसराय तक का लिस्ट बनाना है, कब से कब तक रहा वो लिख लेना था, और उसके टाइम में क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट हुआ था वो लिख लेना है। काफ़ी अच्छा नोट बन जाएगा, एग्जाम में यही सारे प्रश्न बनेंगे। ये याद रखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर मान लो अगर मैंने कह दिया कि सती प्रथा का अंत जो है 1829 में हुआ, उस टाइम में गवर्नर जनरल कौन था या सती प्रथा को अंत किसने किया, तो अगर आपको ये याद है 1829, अगर और साथ ही ये भी याद है कि उस टाइम में कौन गवर्नर जनरल था, तो आप आसानी से टिक कर पाओगे। इसीलिए वो याद करना काफ़ी ज़रूरी है। ओके, चलो स्टार्ट करते हैं। डलहौजी के टाइम में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध 1848 से 49 ईस्वी तक तथा पंजाब का ब्रिटिश शासन में विलय 1849 ईस्वी में हो गया। पहले आंग्ल सिख युद्ध हुआ और फिर युद्ध के लास्ट तक क्या हो गया, पंजाब ब्रिटिश शासन में मिल गया। जगत प्रसिद्ध सिख राज्य का प्रसिद्ध हीरा कोहिनूर महारानी विक्टोरिया को भेज दिया गया। ये जहांगीर के टाइम से ये कोहिनूर हीरा थोड़ा चर्चित में था। ये ब्रिटिश महारानी के पास जो गया उसको किसने भेजा था, तो लॉर्ड डलहौजी ने भेज दिया। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध के दौरान 3 युद्ध लड़े गए। प्रथम रामनगर का युद्ध था 16 नवंबर 1848। फिर दूसरा चिलियावाला युद्ध हुआ 13 जनवरी 1849। और ये जो अनिर्णित है ना, मीन्स ये डेट कोई फिक्स नहीं है, मीन्स एक मान लिया गया है। तीसरा युद्ध गुजरात का चिनाब नदी के किनारे हुआ 12 मार्च 1849 को, जिसमें सिख बुरी तरह पराजित हुआ और अंग्रेजों की जीत हुई। द्वितीय आंग्ल बर्मा युद्ध और अठारह सौ बावन ईस्वी में लोअर बर्मा और पिंगू को अंग्रेज राज में मिला लिया गया। लोअर बर्मा मीन्स बर्मा का नीचे वाला पार्ट जो था उसको, और पिंगू को अंग्रेज में मिला लिया गया। बर्मा मीन्स म्यांमार समझना है। डलहौजी ने सिक्किम पर 2 अंग्रेज डॉक्टरों के साथ दुर्व्यवहार का आरोप लगाकर सन 1850 ईस्वी में उस पर अधिकार कर लिया। ये इसका फूट डालो और मीन्स डिवाइड एंड रूल जो था ना, फूट डालो और शासन करो, ये डलहौजी का ही नियम था। इसके रिगार्डिंग ये करता क्या था, एट फर्स्ट तो लोगों में लड़ाई लगवाता था और साथ ही उससे भी काम नहीं बनता था तो जिस सोसाइटी पे राज करना होता था, मीन जो सोसाइटी है उस पे जो बड़े लोग होते थे उस पे कुछ ऐसा केस लगाता था ताकि उनकी छवि क्या हो, खराब हो जाए, और फिर उस पे अपना वर्चस्व बनाना शुरू करता था। तो जो डॉक्टर था उस पर आरोप लगा दिया और उस पर अधिकार कर लिया 1850 ईस्वी में। सिक्किम का स्टेट लैंग्वेज नेपाली है, याद रखना है आपको, कई बार बता चुका हूँ मैं। अठारह सौ बावन ईस्वी में एक इनाम कमीशन की स्थापना की गई। इसका उद्देश्य भूमिकर रहित जागीरों का पता करके उसे छीनना था। भूमिकर रहित जागीरों का पता करके उन्हें छीनना था। ये इनाम कमीशन लाया गया। ये किसने स्थापना किया इनाम कमीशन का? तो लॉर्ड डलहौजी ने। डलहौजी के शासनकाल में व्यापगत सिद्धांत मीन्स डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स बहुत इंपॉर्टेंट है। व्यापक व्यापगत सिद्धांत या डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किसने लाया? तो लॉर्ड डलहौजी। इसको नहीं भूलना, बहुत इंपॉर्टेंट है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किसने लाया? Lord Dalhousie. Lord Dalhousie doctrine of lapse, व्यापगत सिद्धांत। ओके, इसके कारण डलहौजी को याद किया जाता है। इस नीति के तहत अंग्रेजी साम्राज्य में विलय किए गए राज्य कौन कौन से थे? तो पहले सतारा हुआ, फिर जैतपुर, संभलपुर, बघाट, उदयपुर, झांसी, नागपुर, ये सब डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत डलहौजी ने इसको अंग्रेजी साम्राज्य में मिला लिया। 1856 में अवैध अवध को कुशासन का आरोप लगाकर अंग्रेजी राज्य में मिला लिया गया। इस समय अवध का नवाब वाजिद आदिल शाह था। वाजिद आदिल शाह था अवध का नवाब, उस टाइम उसको अंग्रेज में मिला लिया। अठारहवीं शताब्दी में अहमद राज अवध राज का संस्थापक सादत खां था। मीन्स ये थोड़ा याद रखना है कि अवध राज्य का संस्थापक कौन था? सादत खां। सादत खां। अठारह सौ छप्पन ईस्वी में इसने तोपखाने के मुख्यालय को कोलकाता से मेरठ स्थानांतरित किया और सेना का मुख्यालय शिमला में स्थापित कर दिया। सेना की टुकड़ी शिमला में रहती थी और साथ ही तोपखाना जो था उसको मेरठ में ले आया। शिक्षा संबंधी सुधारों में डलहौजी ने अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच को लागू किया। शिक्षा संबंधी सुधार हमने दो पढ़ा है, एक 1835 का लॉर्ड मैकाले का इंग्लिश शिक्षा के विकास में, साथ ही अठारह सौ चौवन में लॉर्ड डलहौजी का वुड डिस्पैच, दोनों को याद रखना है। इसके अनुसार जिलों में एंग्लो वर्नाकुलर स्कूल, प्रमुख नगरों में सरकारी कॉलेज तथा लॉर्ड कैनिंग के समय में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में तीनों प्रेसिडेंसी, जो प्रेसिडेंसी था कलकत्ता, मद्रास और मुंबई, इसमें एक एक विश्वविद्यालय स्थापित किया गया था। साथ ही प्रत्येक प्रदेश में एक शिक्षा निदेशक भी नियुक्त किया गया था। यहाँ आपको एक प्रश्न का आंसर देना होगा, कोलकाता में पहला मेडिकल कॉलेज का स्थापना किस गवर्नर जनरल ने करवाया था? ये कमेंट बॉक्स में लिखना था। पहले वाले वीडियो में पढ़ चुके हैं। डलहौजी ने भारत में RAILWAY लाया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत में RAILWAY कब आया? डलहौजी के टाइम में ही आया, अठारह अठारह सौ तिरपन में, सोलह अप्रैल। इसी के समय भारत में रेल आया, जो सबसे पहले बम्बई से थाने के बीच चला था, चौंतीस किलोमीटर। ओके, ये ट्रेन है जो सिंपल ट्रेन चला था, कोयले वाला ट्रेन। जो प्रथम इलेक्ट्रिक ट्रेन चला था वो चला था उन्नीस सौ पच्चीस ईस्वी में। उन्नीस सौ पच्चीस में इलेक्ट्रिक ट्रेन चला था। सन अठारह सौ चौवन ईस्वी में नया पोस्ट ऑफिस एक्ट पारित किया गया और भारत में पहली बार डाक टिकट का प्रचालन आरंभ किया। बहुत इंपॉर्टेंट है, दुनिया में पहला डाक टिकट जो है वो इंडिया में ही चला था और अठारह सौ चौवन में ये डलहौजी के टाइम में चला था। इसने पृथक रूप से भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग का स्थापना भी करवाया। अठारह सौ चौवन में एक स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक सेवा विभाग की स्थापना की। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये लोक सेवा विभाग जो अभी भी है, इसका स्थापना किसने किया? लॉर्ड डलहौजी ने ही किया अठारह सौ चौवन ईस्वी में। इसी के समय अठारह सौ तिरपन में कोलकाता एवं आगरा के बीच पहली बार बिजली से संचालित तार सेवा, तार सेवा का मतलब यही हुआ टेलीग्राम मीन्स चिट्ठी पर्ची सेवा शुरू की गई। इसने शिमला को ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया। ग्रीष्मकाल की राजधानी किसे बनाया? शिमला को बनाया, जहां इसने सैनिकों की टुकड़ी रखी थी। अठारह सौ तिरपन ईस्वी के चार्टर एक्ट के द्वारा कंपनी के संचालक मंडल से कंपनी के प्रशासनिक अधिकारियों की नियुक्ति का अधिकार वापस ले लिया गया और अठारह सौ तिरपन ईस्वी से अधिकारियों की नियुक्ति के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की व्यवस्था की गई। पहले ये क्या था, खानदानी था कि जिसके पिता को नौकरी है उसके बच्चे को भी नौकरी मिल जाएगी, या फिर जो जमींदार का मर्जी होगा उसको नौकरी मिल जाता था। पर इसने क्या कर दिया, प्रतियोगिता परीक्षा लागू कर दिया जो भी भी है। तो प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत किसने किया? लॉर्ड डलहौजी ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। प्रतियोगिता परीक्षा की शुरुआत किसने किया? लॉर्ड डलहौजी ने किया अठारह सौ तिरपन में। इसके लिए उम्र इसने अठारह से तेईस वर्ष रखा था। नोट में दिया गया पहला, सत्येंद्र नाथ टैगोर पहले भारतीय थे जिन्हें अठारह ईस्वी में लंदन में हुए सिविल सेवा परीक्षा में सफलता प्राप्त की थी। जो भी UPSC का एग्जाम होता है उसमें पास करने वाले पहले भारतीय कौन थे? सत्येंद्र नाथ टैगोर। सत्येंद्र नाथ टैगोर। अठारह सौ बाईस ईस्वी में इलाहाबाद, जो कि मीन्स इलाहाबाद अब प्रयागराज है, एवं लंदन दोनों स्थानों पर साथ साथ सिविल परीक्षा का आयोजन किया जाने लगा अठारह सौ बाईस से। डलहौजी ने नरबलि प्रथा को रोकने का भी प्रयास किया। नरबलि प्रथा को रोकने का पहला प्रयास किसने किया था, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, और डलहौजी ने भी इस पे काम किया था। आगे है लॉर्ड केनिंग, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड केनिंग अठारह सौ छप्पन से लेकर बासठ तक रहा। इसी के बीच में एक टाइम आता है अठारह सौ अंठावन का।
अठारह सौ छप्पन से लेकर अठारह सौ बासठ के बीच में एक टाइम हुआ अठारह सौ अंठावन का। इस टाइम क्या हुआ कि जो गवर्नर जनरल था, जो गवर्नर जनरल था वो पोस्ट क्या हो गया, वाइसराय हो गया। तो हुआ तो कुछ चेंज नहीं, इसने तो बस नाम चेंज कर दिया। बस हम लोग को याद करना क्या पड़ता है कि भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, तो लॉर्ड कैनिंग। प्रथम वाइसराय कौन था, लॉर्ड कैनिंग। ओके, फिर से रिपीट कर लो, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था, लॉर्ड कैनिंग, और प्रथम वाइसराय कौन था, लॉर्ड कैनिंग। ओके, अब इस सेंटेंस को फिर से पढ़ लेते हैं। अच्छा, ये चीज़ हुआ कब था, अठारह सौ अंठावन को हुआ था। यह भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल था। अच्छा, ये भी है कि कंपनी के द्वारा ये नियुक्त होता था, ये तो पहले से पता है आप लोगों को। तथा ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का प्रथम कौन बना, वाइसराय, ये लॉर्ड कैनिंग बना। यहाँ कुछ दिया नहीं है पर थोड़ा समझ लो। एक अप्रैल को, डेट उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, अठारह सौ तिरपन याद रखो, सॉरी अठारह सौ अंठावन, अठारह सौ अंठावन को इलाहाबाद में, जो कि प्रयागराज है, वहाँ पे एक पत्र पढ़ा गया, महारानी का पत्र जिसे कहा गया। उसके अंतर्गत ये घोषणा हुआ था कि जो अब कंपनी का शासन है वो शासन नहीं चलेगा, भारत में अब सीधा महारानी सत्ता संभालेगी। ओके, तो ये हुआ था अठारह सौ अंठावन में। प्रश्न आपसे ये आएगा कि महारानी का पत्र किसने पढ़ा था, तो लॉर्ड कैनिंग ने पढ़ा था। कहाँ पढ़ा था, वो पढ़ा गया था इलाहाबाद में। ओके, अच्छा, वो डेट जो है एक तो है ही, अब जून है या अप्रैल है मुझे कन्फ्यूजन है, जरा कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि कब पढ़ा गया था। ओके, कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं उसको पिन अप कर दूंगा ताकि वो सब देख पाए। आगे दिया गया इसके समय में सबसे महत्वपूर्ण घटना थी अठारह सौ सत्तावन ईस्वी का ऐतिहासिक विद्रोह। अठारह सौ सत्तावन में जब विद्रोह हुआ उसी के बाद महारानी ने ये निर्णय लिया कि अब महारानी सत्ता संभालेगी और वाइसराय कर दिया गया पोस्ट को। इसी विद्रोह के बाद प्रशासनिक सुधार के अंतर्गत भारत का शासन कंपनी के हाथों से सीधा ब्रिटिश सरकार के नियंत्रण में चला गया। ये सब क्लियर हो गया होगा। आगे है, कैनिंग के समय अठारह सौ इकसठ में उच्च न्यायालय अधिनियम बनाया गया। इसके अनुसार पुरानी सुप्रीम कोर्ट और सदर अदालतों को समाप्त कर दिया गया तथा कोलकाता, मद्रास तथा मुंबई में एक एक हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय की स्थापना की गई। अठारह सौ छियासठ में आगरा में एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई, जिसे अठारह सौ पचहत्तर में इलाहाबाद स्थानांतरित कर दिया गया। पहला आगरा में बना, फिर उसके बाद इलाहाबाद को ट्रांसफर कर दिया गया। कैनिंग के समय में अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम स्वतंत्र रूप से लागू हो गया। मीन्स विधवा जो था वो पुनर्विवाह कर सकता था। यहाँ से एक प्रश्न आपको बताना होगा, सती प्रथा को अंत किसने किया? सती प्रथा को अंत किसने किया, ये कमेंट बॉक्स में बताना है आपको। और किस टाइम किया, गवर्नर जनरल कौन था, किस भारतीय ने उसमें हेल्प किया था, सब कुछ बताना है।
आगे विधवा पुनर् विधवा पुनर्विवाह किसने मीन्स खत्म किया, सॉरी लागू किया, तो विधवा फिर से विवाह कर सकती है, तो अठारह सौ छप्पन के अंतर्गत लॉर्ड कैनिंग ने। भारत में पहला कानूनी विधवा विवाह कोलकाता में सात दिसंबर अठारह सौ छप्पन को ईश्वर चंद्र विद्यासागर की प्रेरणा और देखरेख में संपन्न हुआ। तो किस भारतीय ने विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को मीन्स सपोर्ट किया था? तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर। इस टाइप के प्रश्न में होता क्या है कि प्रश्न आपको दे देगा कि विधवा पुनर्विवाह को किसने लागू किया, ठीक ना, ऑप्शन दे देगा या तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर, राजा राम मोहन राय, दयानंद सरस्वती, तब आपको ईश्वर चंद्र विद्यासागर पे टिक करना होता है। प्रश्न सेम रहेगा, विधवा पुनर्विवाह किसने लागू किया, ऑप्शन दे देगा लॉर्ड कैनिंग, लॉर्ड डलहौजी, तो फिर लॉर्ड कैनिंग। तो ऑप्शन चेंज के अकॉर्डिंग आपको टिक करना होता है, या तो कैनिंग रहेगा या ईश्वर चंद्र विद्यासागर रहेगा। तो जब भी विधवा पुनर्विवाह है उस पर टिक कर लेना, अठारह सौ छप्पन भी याद रखना। आगे आता है अठारह सौ छप्पन में पैतृक संपत्ति से संबंधित जो कानून बनाया गया उसके अनुसार यह निश्चित किया गया कि धर्म परिवर्तन करने पर किसी व्यक्ति को उसकी पैतृक संपत्ति से वंचित नहीं किया जाएगा। मीन्स अगर आपको जो धर्म कबूल करना है कीजिए, आपका संपत्ति आपके पास रहेगा। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के कैनिंग के समय में महालेखा परीक्षक पद, अटॉर्नी जनरल जिसे कहते हैं हम लोग, उस पद का सृजन किया गया जो स्वतंत्रता के बाद नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक कहलाया। ओके, तो अभी जो हम लोग क्या कहते हैं कंप्ट्रोलर एंड ऑडिट जनरल, ये पोस्ट का सृजन किसने किया था? लॉर्ड कैनिंग ने अठारह सौ सत्तावन में किया था। भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन ईस्वी के तहत मुगल सम्राट के पद को समाप्त कर दिया गया। मीन्स अब कोई मुगल सम्राट नहीं रहेगा, जो रहेगी महारानी विक्टोरिया रहेगी, उसके अंतर्गत कार्यभार चलेगा। ये अठारह सौ अंठावन में यही कहानी था। आगे आता है मैकाले द्वारा प्रारूप दंड संहिता अठारह सौ अंठावन ईस्वी में कानून बना कि कोई अठा मीन्स अपराध विधान संहिता लागू किया गया, मीन्स किसी को पकड़ के जेल में डाल दो, इस टाइप का लागू किया गया। व्यापगत सिद्धांत डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्सेज जो डलहौजी ने शुरू किया था, यानी राज्य विलय की नीति को समाप्त कर दिया। ओके, ये डलहौजी ने शुरू किया और लॉर्ड कैनिंग ने क्या किया, उसको खत्म कर दिया। अठारह सौ इकसठ ईस्वी में इंडियन काउंसिल एक्ट पारित हुआ तथा पोर्टफोलियो प्रणाली शुरू की गई। आगे आता है लॉर्ड एल्गिन। लॉर्ड एल्गिन इस अठारह सौ बासठ से तिरसठ एक साल तक रहा था बेचारा। इसने बहावी आंदोलन का दमन किया, इंपॉर्टेंट है थोड़ा, बहावी आंदोलन को खत्म किया। अठारह सौ तिरसठ में धर्मशाला में इसकी मृत्यु हो गई थी। लॉर्ड लॉरेंस अठारह सौ पैंसठ ईस्वी में भूटान के ब्रिटिश साम्राज्य पर आक्रमण किया।
अफगानिस्तान के संबंध में इसने हस्तक्षेप की नीति अपनाई। इसे शानदार निष्क्रियता के नाम से जाना जाता है। शानदार निष्क्रियता के नाम से लॉर्ड लॉरेंस को जाना जाता है। इसी के समय में उड़ीसा में सन अठारह सौ छियासठ ईस्वी में तथा बुंदेलखंड एवं राजपुताना में अठारह सौ अड़सठ से उनहत्तर ईस्वी में भीषण अकाल पड़ा था। जब इंडिया में भीषण अकाल पड़ा था उस टाइम में गवर्नर सॉरी वाइसराय कौन था? लॉर्ड लॉरेंस। याद रखना है, लॉर्ड लॉरेंस के टाइम में अठारह सौ सड़सठ का हालांकि अकाल याद रखा जाता है, तो उस टाइम में वो अकाल पड़ा था। इसने हेनरी कैंपबेल के नेतृत्व में एक अकाल आयोग का गठन किया था। अठारह सौ पैंसठ में इसके द्वारा भारत एवं यूरोप के बीच प्रथम समुद्री टेलीग्राफ सेवा शुरू की गई थी। आगे लॉर्ड मियो, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अठारह सौ उनहत्तर से लेकर बहत्तर तक तीन साल तक इनका कार्यकाल रहा। लॉर्ड मियो ने अजमेर में अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में मियो कॉलेज की स्थापना की। मियो कॉलेज का स्थापना नाम से क्लियर है, मियो ने किया, अठारह सौ बहत्तर में किया। इसने सन अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में एक कृषि विभाग की भी स्थापना की। एक अफगान शेर अली अफरीदी ने अठारह सॉरी आठ फरवरी अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में चाकू मारकर इसका हत्या कर दिया। लॉर्ड मियो का हत्या अली अफरीदी ने कर दिया। भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मियो के कार्यकाल में हुआ था। लॉर्ड मियो का सब कुछ भूल जाओ, पर यह याद रखो कि भारत में प्रथम जनगणना जो हुआ था अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में, वो किसके टाइम में हुआ था? लॉर्ड मियो के टाइम में। लॉर्ड मियो के टाइम में प्रथम जनगणना अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में हुआ था। आगे लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक, उसको भी हम इसी वीडियो में पढ़ लेते हैं। अठारह सौ बहत्तर से छिहत्तर, चार साल का इसका कार्यकाल था। अठारह सौ बहत्तर से छिहत्तर, लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक। इसके समय में बंगाल में भयानक अकाल पड़ा था। इसने बड़ौदा के मल्हार राव गायकवाड़ को भ्रष्टाचार के आरोप में पदच्युत कर मद्रास भेज दिया था। लॉर्ड नॉर्थब्रुक ने यह घोषणा किया कि मेरा उद्देश्य करों को हटाना तथा अनावश्यक वैधानिक कार्रवाइयों को बंद करना था। देखो, अंग्रेज के टाइम में शासन खराब था, सब कहते हैं ऐसा है, था भी, मीन्स ऐसा नहीं कि मैं उसका अपोज कर रहा या फिर कुछ ऐसा बोल रहा। जो कानून बनता था वो बिल्कुल सही होता था। जैसे वर्तमान के अगर परिप्रेक्ष्य में हम कंपेरिजन करें, वर्तमान में कानून सब कुछ सही बनता है, पर जो नीचे के पोस्ट पे है ना वो उसको बर्बाद कर देता है। तो उस टाइम में भी ऐसा था कि जो भी कानून बन रहा था सब कुछ सही था, पर वही नीचे का जो पोस्ट का होता था ना वो उसको बर्बाद करता था। नहीं तो अंग्रेजों ने काफ़ी अच्छा, जैसे नरबलि को अंत कर दिया, सती प्रथा को अंत कर दिया, विधवा पुनर्विवाह को अंत कर दिया, ये सारे कदम के लिए मराठा, मुगल कई सारे कदम उठाए, पर उन लोगों से नहीं हो पाया था। तो बहुत अच्छा काम इन लोगों ने भी किया था, लेकिन वही है कि अच्छा नहीं हो पाया था। आगे पंजाब का प्रसिद्ध कूका आंदोलन इसी के समय में हुआ था। पंजाब का प्रसिद्ध कूका आंदोलन इसी के समय में हुआ था, काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
इसी के समय में स्वेज नहर खुल जाने से भारत एवं ब्रिटेन के बीच व्यापार में वृद्धि हुआ। अच्छा, स्वेज नहर जो खुला <clears throat> तो ये किसने बनाया था स्वेज नहर, जरा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैंने ज्योग्राफी के बारे में, ज्योग्राफी जब पढ़ा रहा था तो मैप देखा गया, काफ़ी डिटेल में बताया था कि स्वेज नहर बनाने का श्रेय किन्हें जाता है। ये तो अभी हम पढ़ रहे हैं कि स्वेज नहर खुल गया और भारत ब्रिटेन व्यापार करना शुरू कर दिया। तो जरा स्वेज नहर किन किन को जोड़ता है, किन मीन्स सागरों को जोड़ता है, सब कुछ कमेंट बॉक्स में बताना, कम से कम तीन चार लाइन लिख देना है। तो यहाँ हम एंड करते हैं, आगे पढ़ेंगे लॉर्ड लिटन। अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो जरूर लाइक और शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अधिक से अधिक लोगों तक पहुँचाइए। और अभी टाइम मिल रहा है तो कम से कम महीना में एक पेड़ जरूर लगा लीजिए, ताकि कुछ अपने से आगे भी सोच पाएँ, ठीक है ना। चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।